दक्षिण सीट पर उपचुनाव का ऐलान हो गया है। बृजमोहन अग्रवाल के इस्तीफे के बाद ये सीट खाली हुई है और इस पर ऐलान तेरह तारीख को जो है चुनाव होगा, तेरह नवंबर को चुनाव होगा, मतदान होगा। Budhani और Budhani-Vijaypur की सीट पर भी उपचुनाव होगा तेरह नवंबर को। तो एमपी और Chhattisgarh में जो उपचुनाव है उनका ऐलान कर दिया गया है। आपको बता दें कि उपचुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। तो उपचुनाव जो कि Madhya Pradesh में दो सीटों पर होने वाले हैं, विजयपुर और बुधनी की ये दो सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं। और दूसरी अगर आपको बता दें तो रायपुर दक्षिण की Chhattisgarh से ये सीट है, बृजमोहन अग्रवाल के इस्तीफे के बाद ये सीट खाली हुई है। इधर बुधनी में शिवराजsinghchouhan के इस्तीफे के बाद ये सीट खाली हुई है और यहां पर उपचुनाव है। तो Chhattisgarh में भी बहुत महत्वपूर्ण सीट रायपुर दक्षिण की सीट है जिस पर उपचुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। तेरह नवंबर को मतदान होने जा रहा है। और चलिए इस पर ज्यादा जानकारी के लिए बात करेंगे, हम सीधे रुख करेंगे Madhya Pradesh के लिए हम बात करेंगे। हमारे साथ हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी जुड़ गए, तो Chhattisgarh से स्टेट एडिटर हमारे आदित्य नामदेव जी जुड़ गए हैं। आदित्य जी, सबसे पहले मैं आपका रुख करूंगा। बहुत महत्वपूर्ण सीट बृजमोहन अग्रवाल के इस्तीफा का देने के बाद यह सीट खाली हुई है और अब तेरह तारीख को उपचुनाव डिक्लेयर हो गया है। किस तरह की तैयारियां दोनों ही पार्टियों में और इस तारीख को लेकर कितनी कश्मकश थी?
बिल्कुल, देखिए, विष्णुदेव साय के मुख्यमंत्री बनने के बाद ये पहला उपचुनाव है। पिछली सरकार में पांच उपचुनाव हुए थे और उपचुनाव का अभी तक का Chhattisgarh का सिनेरियो रहा है। एक कोटा विधानसभा को मैं छोड़ दूं जहां रेणु जोगी जीती थी बाई इलेक्शन में, वो सत्ताधारी पार्टी की नहीं थी। बाकी सभी उपचुनाव अभी तक जितने भी उपचुनाव Chhattisgarh में सभी में सत्ताधारी पार्टी जीतती आई है। रायपुर दक्षिण, रायपुर दक्षिण आठ बार के अजेय विधायक रहे बृजमोहन अग्रवाल इस बार सांसद बने थे, वो सीट खाली हुई है। तेरह नवंबर को चुनाव और तेईस तारीख को मतगणना होनी। निश्चित तौर पर दो नाम उभर के बहुत तेजी के साथ सामने आ रहे हैं, सुनील सोनी और एक नंदन जैन। इन दोनों में से कोई उम्मीदवार Chhattisgarh में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से हो सकता है। दूसरा महत्वपूर्ण, कांग्रेस की तरफ से आखिर क्या तैयारी है। कांग्रेस ने इस बार जो है रविंद्र चौबे और मोहन मरकाम, इन लोगों को एक समिति बनाई है। सत्यनारायण शर्मा इस समिति में रहेंगे और इसमें भी देखिए कुछ नाम उभर के आ रहे हैं। कन्हैया अग्रवाल है, एक ब्राह्मण नाम भी आ रहा है प्रमोद दुबे का, कि ये प्रमोद दुबे भी चेहरा हो सकते हैं। तो ऐसे चार पांच नाम हैं। एजाज ढेबर भी ताल ठोक रहे हैं। कांग्रेस में फेहरिस्त काफी लंबी है। भारतीय जनता पार्टी में तीन से चार नाम केवल अभी तक सामने आए हैं। केदार गुप्ता का भी एक नाम है, संजय श्रीवास्तव का भी एक नाम है, नंदन जैन का एक नाम है और एक आखिरी नाम सुनील सोनी का। ये चार में से कोई एक नाम रायपुर दक्षिण में आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन बहुत ही ज्यादा ये चुनाव, उपचुनाव जो है वो कश्मकश भरा होगा, क्योंकि सरकार का ये कहना है कि हमने नौ महीने में बहुत अच्छे काम किए। वहीं कांग्रेस का यह कहना है कि जिस स्थिति में नौ महीने में Chhattisgarh को ला दिया है, निश्चित तौर पर उस उपचुनाव में कांग्रेस की ही जीत होगी। तो कश्मकश है। तेरह तारीख को वोटिंग है रायपुर दक्षिण विधानसभा सीट के लिए।
जी बिल्कुल बिल्कुल। अब मैं, मैं मनोज जी के पास चलूंगा। मनोज जी देखिए, अब ये तो तय है कि रामनिवास रावत बीजेपी की तरफ से उम्मीदवार होंगे विजयपुर से, जिस तरह की बातें सामने आ रही है। हालांकि कांग्रेस के लिए अभी मुश्किलें हैं, लेकिन बुधनी एक सीट ऐसी है जिस पर बीजेपी भी कश्मकश में है और कांग्रेस भी, क्या कुछ कहेंगे?
देखिए, अब तारीखों का ऐलान हो गया, तेरह नवंबर को चुनाव होना है और उससे पहले तमाम तरह की प्रक्रिया देखने को मिलेगी और तेईस नवंबर को परिणाम भी आ जाएंगे। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि बुधनी से कौन होगा जिसका जिक्र आप कर रहे हैं, तो बुधनी से तमाम नाम है, चाहे रमाकांत भार्गव के नाम की बात करें, कार्तिकेय चौहान है, राजेंद्र है, लेकिन जो बहुत संभावनाएं बनती है, जो तीन नामों का पैनल पहुंचाया गया है, हालांकि गुरुप्रसाद शर्मा के नाम की चर्चा भी थी, लेकिन तीन नामों का जो पैनल गया उसमें राजेंद्र सिंह है, रमा शंकर पांडे हैं और दूसरी कार्तिकेय चौहान, तो इन तीनों के नामों को वहां पे पहुंचाया गया है। लेकिन बहुत संभावना इसकी है कि रमाकांत भार्गव के नाम पर मोहर लग सकती है, क्योंकि वो लोकसभा को लेकर अपनी सीट छोड़े हैं, शिवराज जी वहां से चुनाव लड़े हैं और शिवराज जी भी ये चाहेंगे और टिकट उसी को मिलना है जिसमें शिवराज जी की रजामंदी होगी, क्योंकि लगातार वो चुनाव जीतते रहे हैं उस सीट से, तो उनका अच्छा खासा वर्चस्व है और भारतीय जनता पार्टी का गढ़ है। जहां तक विजयपुर की बात करें तो निश्चित रूप से श्री रामनिवास रावत वहां से चुनाव लड़ने जा रहे हैं और कांग्रेस के सामने यही सबसे बड़ी चुनौती बनने वाली है, क्योंकि कांग्रेस की वो सीट रही है, रामनिवास रावत भी कांग्रेस के रहे, पर अब वो भारतीय जनता पार्टी में है, तो कांग्रेस आखिर किसको लेकर वहां से आएगी, क्योंकि मंत्री का जो नाम चल रहा था पहले उनको उपाध्यक्ष बनाकर एक तरह से कहा जाए तो शांत कर दिया भारतीय जनता पार्टी ने, तो अब बीजेपी के पास ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कांग्रेस के सामने सबसे बड़ी चुनौती यही है कि आखिर उम्मीदवार किसको लेकर आएगी। बुधनी में तमाम ऐसे नाम है कांग्रेस की तरफ से, चाहे महेश पटेल की बात करें, महेश राजपूत की बात करें, राजकुमार पटेल की बात करें, लखन पटेल का नाम भी वहां से एक नया सामने आता है, तो ऐसे कुछ नाम है जिनके नामों की चर्चा है। लेकिन मानकर चलिएगा कि दो तीन दिन में भारतीय जनता पार्टी तो क्योंकि नामों का पैनल यहां से जा चुका है और जल्द ही सूची सामने आ जाएगी कि आखिर कौन से वो दो ऐसे नाम होंगे, रामनिवास रावत के अलावा एक नाम कौन सा होगा बुधनी से, तो बहुत संभावना यह है कि रमाकांत भार्गव वहां से चुनाव लड़ सकते हैं, जो पूर्व में सांसद रहे हैं। पर अब आज चुनाव का बिगुल बज चुका है, तेरह तारीख को चुनाव होना है। जाहिर है कि दोनों दल अपने अपने तरह से मेहनत करेंगे, बीजेपी कांग्रेस, और प्रयास यही होगा, एक तरफ बीजेपी का गढ़ को कांग्रेस भेदना चाहेगी, लेकिन अभी हाल ही में हरियाणा में जो चुनाव हुए, जिस तरह से एक ऊर्जा का संचार हुआ है, और दूसरी तरफ बीजेपी एक नया कार्यक्रम अपना चला ही रही, सदस्यता अभियान, तो मोबिलाइजेशन एक तरह से दिखाई दे रहा है, तो उसका लाभ भी बीजेपी को मिलेगा।
ठीक
पर बहुत चुनौतीपूर्ण रहने वाले, तारीखों का ऐलान हो चुका है और अब जमीन पर रणनीति के साथ नेता नजर आने वाले।
आदित्य जी, अगर हम बात करें, देखिए रायपुर दक्षिण में जब तक बृजमोहन अग्रवाल थे तो शायद वो ये कहा जाता था कि उनको हराने वाला कोई पैदा ही नहीं हुआ है, मतलब इतने लंबे समय से, एक लंबे अरसे से रायपुर दक्षिण ये बीजेपी का गढ़ रही है, उनके नहीं होने का एक अपॉर्चुनिटी हम कह सकते हैं कांग्रेस को मिल सकती है, और कांग्रेस किस तरह से इस अपॉर्चुनिटी को लेगी, क्या उसे मजबूत समझ रही है या आसान समझ रही है, और बीजेपी के लिए कितना अब टिपिकल टास्क हो गया, क्योंकि बृजमोहन अग्रवाल को विश्वास में लेते हुए वहां पर उम्मीदवार का ऐलान करना है, लेकिन तमाम नए नाम भी सामने आ रहे हैं।
बिल्कुल अली जी, देखिए रायपुर दक्षिण विधानसभा सीट बहुत दिलचस्प सीट शुरू से रही है। हर समय कहा जाता था, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, लेकिन बृजमोहन अग्रवाल जब चुनाव प्रचार के लिए निकलते हैं तो कांग्रेस के भी बहुत सारे नेता जो रायपुर दक्षिण के, वो कांग्रेस का नहीं बृजमोहन अग्रवाल का साथ देते हैं। तो बृजमोहन अग्रवाल की ये खासियत तो है कि वो कांग्रेस को भी अपना बना के चलते हैं, लेकिन बृजमोहन अग्रवाल की अगर पसंद का ध्यान नहीं रखा गया, ललित जी फिर कह रहा हूं, बृजमोहन अग्रवाल की पसंद का ध्यान अगर रायपुर दक्षिण में नहीं रहा रखा गया तो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हो सकता है। क्योंकि वो बहुत लंबे समय से, उनका पूरा परिवार लगता है, उनके जो भाई है गोपाल अग्रवाल पूरा चुनावी मैनेजमेंट संभालते हैं, बृजमोहन अग्रवाल लगातार आठ बार से जीतते हैं, एक एक बच्चा बच्चा उनको वहां जानता है, तो उनकी पसंद का बहुत मजबूत होना यहाँ पर, अगर उनकी पसंद से दिया जाता है कैंडिडेट, निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी मजबूत होगी। लेकिन अगर नया नाम कोई सामने आता है तो बृजमोहन कितना उसका साथ देंगे, पार्टी कितना साथ दे पाएगी, और बृजमोहन के जो पूरे कार्यकर्ता हैं जिसमें कांग्रेस के भी लोग शामिल होते हैं कई सारे, वो कितना साथ देंगे उस कैंडिडेट का, ये अपने आप में सोचनीय विषय है। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, विधानसभा का उपचुनाव ये दक्षिण का बेहद, अब तक जितने भी उपचुनाव हुए सबसे दिलचस्प होगा, क्योंकि अब इस इस विधानसभा सीट में बृजमोहन अग्रवाल नहीं है, बृजमोहन अग्रवाल की जगह कौन होगा, इस पे पूरा समीकरण बैठता है कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा।
बिल्कुल, चलिए मनोज जी का रुख करूंगा। मनोज जी, देखिए दो गढ़ हैं, एक बीजेपी का गढ़, एक कांग्रेस का गढ़, लेकिन एक गढ़ जिसे विजयपुर की हम बात कर रहे हैं तो उस गढ़ का जो किलेदार है वो अब बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। लेकिन ये क्या एक प्रकार की चुनौती भी बनती है, क्योंकि जब कोई व्यक्ति जो वहां से उठकर दूसरी पार्टी में शामिल हो जाता है तो उसके सामने कश्मकश रहती है कि वो किस तरह से उसको फेस करे। बीजेपी ने तो उनको ले लिया, वन मंत्री भी बना दिया, एक बड़ा ओहदा भी दे दिया, लेकिन वहां की जनता जिसने कांग्रेस को चुना था, अब उनके सामने कश्मकश कश्मकश होगी कि नेता बड़ा या फिर पार्टी बड़ी, या फिर दोनों ही पार्टियां इस चुनाव को कैसे लेगी।
देखिए, चंबल ग्वालियर को तो आदत भी है, जब 2020 में उपचुनाव हुए तो वहां तो 20 से ज्यादा सीटों 20 सीटों पर चुनाव हुए थे। उसके बाद हमने देखा कि भारतीय जनता पार्टी फिर से जब चुनाव मैदान में आई तो जीतने में कामयाब रही थी, बल्कि अपनी सत्ता भी बचा पाई और डेढ़ दो साल के अंदर ही नई सरकार बन गई। बहुमत आने के बाद कांग्रेस चुनाव नहीं जीत पाई। तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं चंबल ग्वालियर की जनता तो इस बात को समझती है, आप जिसकी तरफ इशारा कर रहे हैं। लेकिन ये बात सच है कि जब आप जनता आपको वोट करती है तो वो आपको पाँच साल के लिए मैदान में पहुंचाती है। तो पाँच साल तो बने हुए हैं, अभी नहीं तो अब बीजेपी के साथ बनेंगे। और जनता आजकल महत्वाकांक्षी भी हो गई, वो ये समझती है कि सरकार किसकी है, लाभ किससे मिलेगा या विकास के मापदंड क्या होंगे, और इसी को आधार बनाकर भारतीय जनता पार्टी चुनाव मैदान में दिखाई देगी। ये बिल्कुल बात सही है कि रामनिवास रावत के आने से एक चुनौती कांग्रेस के सामने बढ़ेगी और बीजेपी के सामने भी यही चुनौती होगी कि यदि एंटी इनकम्बेंसी जिसे कहा जाता है वो दिखाई देती है तो बड़ा मुश्किल होगा। पर बीजेपी चुनाव मैदान में लग चुकी है, मुख्यमंत्री अभी से दो दौरे कर चुके हैं और दूसरी तरफ कांग्रेस के नेता भी वहां पहुंचे हैं, लेकिन अभी उनको प्रत्याशी तय करना है, उसकी आगे ये देखना है क्या रामनिवास रावत के सामने ऐसा मुफीद प्रत्याशी वो दे पाएंगे जो चुनौती बने। तो यही सबसे बड़ा चैलेंज है अभी तो कांग्रेस के सामने। और भारतीय जनता पार्टी का दूसरा गढ़ है बुधनी, तो बुधनी में तो बहुत ज़्यादा चुनौती दिखाई नहीं देगी, लेकिन रामनिवास रावत के कांग्रेस से आने के बाद कांग्रेस के सामने ज़्यादा चुनौती होगी।
जी जी ठीक,
फिर भी कांग्रेस अपनी तरफ से कोई कसर छोड़ेगी नहीं, जिस तरह की तैयारियां की गई है, और बीजेपी ऑलरेडी चुनाव की तरफ बढ़ चली है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, यानी कि दोनों ही चुनाव बड़े दिलचस्प होने वाले हैं। अब बहुत बहुत शुक्रिया मनोज जी आपका भी, और आदित्य जी भी हमारे साथ जुड़े, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो चाहे Madhya Pradesh के दोनों ही चुनाव हो या फिर Chhattisgarh का एक, एक में एक उपचुनाव हो, रायपुर दक्षिण का बहुत ही दिलचस्प होने वाला। तेरह तारीख का डिक्लेयर हो गई है तारीख और तेईस तारीख को नतीजे भी घोषित हो जाएंगे।